अगर आप ऐसी चीज़ की तलाश में हैं जो एक मिनट में anchahe बालों को साफ़ कर दे तो आज आपकी तलाश ख़त्म होती है। रिजल्ट आप लोग के सामने है। वीडियो में आप लोग को लाइव रिजल्ट दिखा रही हूँ कि सिर्फ एक मिनट में anchahe बालों को ये साफ़ किया है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड, आज आप लोग के साथ एक ऐसी होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो कि मतलब कि क्या ही मैं बोलूँ, इसे आप जब बनाकर लगाती हैं जस्ट यही बोलेंगी वाओ, इसके बारे में आपने पहले क्यों नहीं बताया। फ्रेंड, आज जो तरीका आप लोग को बता रही हूँ इस तरह का रेमेडी आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा और इसका रिजल्ट आपको हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट मिलेगा। तो इसे किस तरीके से बनाना है, कैसे लगाना है, पूरी जानकारी लेकर के जाइएगा। तो चलिए चलते हैं किचन में और देख लेते हैं कि बनाना कैसे है। आप लोग खुद गलती करते हैं, वीडियो पूरा नहीं देखते हैं, स्किप कर करके देखते हैं, तो ऐसा करेंगे तो बाद में कमेंट मत करिएगा कि ये काम नहीं किया, क्योंकि एक एक स्टेप आप लोग को दिखाने वाली हूँ। और इसे लगाने के बाद भी अगर बाल नहीं निकलता है तो फिर आप जाकर सेविंग या थ्रेडिंग करा सकती हैं, लेकिन इससे आपको ज़रूर रिजल्ट मिलेगा। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक तवा की ज़रूरत पड़ेगी और गैस का फ्लेम आपको कम कर देना है और उस तवे पे आपको रख देना है एक कटोरी, ठीक है जी। इसे हमें डबल बॉयलर की मदद से बनाना है, डायरेक्ट गैस पे रख के मत बनाइएगा। इसमें हम ऐड किए हैं एक से डेढ़ चम्मच भर के गुलाब जल। यहाँ पे आपको पानी नहीं लेना है, ठीक है। एक चम्मच गुलाब जल ले लीजिएगा और इसमें आपको एक से डेढ़ चम्मच भर के ऐड कर देना है फिटकरी। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि काफ़ी बड़ा बड़ा पत्थर है, तो ऐसे ही मैं डाल दी हूँ क्योंकि ये गल जाएगा। ये फेशियल हेयर को, अनवांटेड हेयर को इंस्टेंट हटाता है। और जो तरीका से आज मैं इसे बना रही हूँ, मतलब कि इंस्टेंट क्या कुछ ही सेकंड में बालों को ये जड़ से खींच के निकाल देगा और दोबारा से उसकी ग्रोथ बिल्कुल होगी ही नहीं। बाद में आप लोग खुद कमेंट करके बताएंगे कि बहुत दिन हो गया फेशियल हेयर, अनवांटेड हेयर को साफ़ किए हुए, अभी तक बालों की ग्रोथ नहीं आई है। आप लोग खुद कमेंट करके बताएंगे। इस रेमेडीज पे मुझे इतना ज़्यादा विश्वास है कि जितना भी मैं इसका तारीफ़ करूं उतना कम है। गैस पे रखने के बाद इसे आपको छोड़ना नहीं है, चलाते रहना है स्पून से। इसमें हम ऐड किए हैं दो चम्मच भर के चीनी। एक बार फिर से रिपीट कर दे रही हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग स्किप कर करके वीडियो को देखते हैं। इसमें हम दो चम्मच गुलाब जल ऐड किए थे, एक चम्मच भर के फिटकरी था और एक डेढ़ चम्मच भर के, मतलब दो चम्मच भर के हम इसमें ऐड किए हैं चीनी। गैस पे रखने के बाद छोड़िएगा मत, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा, फिर उतना अच्छा वो काम भी नहीं करेगा। तो स्पून से आपको चलाते रहना है, गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर देना है। और जो आप तवा ली हैं वो काफ़ी ज़्यादा हीट हो जाता है, जब थोड़ा सा भी वो गर्म होता है तो बहुत लंबे समय तक हीट रहता है, तो ऐसे में गैस का फ्लेम कम कर दीजिएगा। जब तवा गर्म हो जाता है तो गैस का फ्लेम कम करके इसे हमें कम आंच पे, बिल्कुल स्लो आंच पे इसे हमें पकाना है, ठीक है। तेज करके पकाएंगी तो फिर एक आध मिनट में जल जाएगा, उतना अच्छा एक काम भी नहीं करेगा। बाद में कमेंट मत करिएगा, क्योंकि आप लोग बहुत जल्दबाजी करते हैं, एक वीडियो को पूरा देखेंगे भी नहीं, आधा अधूरा ज्ञान लेके जाएंगे। और बहुत सारे लोग तो ऐसे ही जज कर लेते हैं कि ये काम नहीं करेगा, बिना यूज किए ही जज कर लेंगे कि ये काम नहीं करेगा। तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि ऐसा कमेंट ना किया करें, क्योंकि जो भी मैं शेयर करती हूँ, यूज करके देखती हूँ, उसका रिजल्ट मिलता है, तभी जाके आप लोग के लिए वीडियो शेयर करती हूँ। इसमें हम ऐड कर रहे हैं आधा चम्मच भर के शहद। शहद की क्वांटिटी हम यहाँ पे आधा स्पून लिए हैं। ये anchahe बालों को भी हटाता है और स्किन को सॉफ्ट बना के रखता है। जैसे ही हम इसमें शहद डालेंगे इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, क्योंकि इसमें हम फिटकरी भी डाले हैं प्लस चीनी भी है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मुझसे प्यार करते हैं, मेरे होम रेमेडीज को पसंद करते हैं, पर कुछ परसेंट ऐसे लोग हैं जो आकर गलत गलत कमेंट करते हैं। तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है ऐसा कमेंट ना किया करें, ठीक है। बहुत मुझे ख़राब लगता है आप लोग का कमेंट देख करके। स्पून से इसे चलाते रहिएगा। मुझे भी काफ़ी ज़्यादा दुख होता है, मैं भी इंसान हूँ, जो आप लोग कमेंट करते हैं तो अच्छा नहीं लगता है। किसी के वीडियो पर जाकर ऐसा कमेंट ना किया करें आप लोग। हमें स्पून से इसे चलाते रहना है फ्रेंड। आप लोग देख सकते हैं इसमें काफ़ी ज़्यादा झाग आ गया है, क्योंकि इसमें हम फिटकरी डाले थे। तो इस तरीके से जब स्पून से चलाते रहेंगे और थोड़ा सा ये पकेगा तो इसमें झाग आ जाएगा। तो इसी स्टेप पर आपको गैस को बंद कर देना है, ठीक है। जो इसमें चीनी है प्लस फिटकरी है, अच्छे से वो मेल्ट हो गया है। तो इसी स्टेप पर गैस को बंद कर दीजिएगा। अगर ज़्यादा आप इसे पका लेंगी तो फिर ये काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। इसमें हम नींबू का रस नहीं डाले थे तो फिर ये तार की तरह बनने लगेगा। तो ज़्यादा मत पकाइएगा, मुश्किल से दो मिनट लगेगा इसे पकाने में, क्योंकि इसमें हम गुलाब जल बहुत कम डाले थे। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड, नीचे से थोड़ा सा ये लग भी गया है कटोरी में, क्योंकि जो तवा होता है काफ़ी ज़्यादा हीट हो जाता है, थोड़ा सा भी गर्म होता है तो लंबे समय तक वो गर्म ही रहता है। तो हम थोड़ा छोड़ दिए थे, नीचे से पकड़ लिया है और इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है। तो सेम इसी तरीके से हमें बनाना है, पर आप ये गलती मत करिएगा, नीचे से पकड़े ना। वैसे भी ये काफ़ी अच्छा बन के तैयार हुआ है, बहुत अच्छा ये काम किया है। इंस्टेंट बालों को खींच के निकालता है, जिस तरीके से वैक्स होता है ना मार्केट वाला, सेम उसी तरीके से बालों को खींच के निकालेगा और लंबे समय तक बाल आएगा ही नहीं। मतलब क्या ही मैं बोलूँ, जब आप इसे खुद लगाएंगी तो आपको खुद रिजल्ट मिलेगा। इसे स्पून से चला चला करके ठंडा कर लीजिएगा और आप लोग देख सकते हैं कितना गाढ़ा सा ये बन के तैयार हुआ है। तो इसे किस तरीके से लगाना है वो भी देख लेते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं बालों की ग्रोथ कितना ज़्यादा हो गई है, बहुत दिन हो गया था।
इस तरह का कुछ लगाए हुए तो काफ़ी ज़्यादा बालों की ग्रोथ हो गई है, लेकिन बालों की ग्रोथ लंबा हुआ है लेकिन बहुत कम है। इक्का दुक्का बाल कहीं आप लोग को दिख रहा होगा। तो आज हम इसी पर इस रेमेडी को लगाने वाले हैं और वीडियो में लाइव रिजल्ट दिखाने वाले हैं। तो दिल थाम कर बैठ जाइएगा, कहीं जाइएगा मत। और यहाँ पर तो वीडियो को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। अब करना क्या है कि थोड़ा सा आपको गर्म पानी करना है और गर्म पानी के सहायता से एक हैंकी ले लीजिएगा और इसे आपको क्लीन करना है। जिस एरिया पे आप इसे लगाना चाहती हैं, हाथ पैर पे भी लगा सकती हैं। इसे आप लगा करके अपने अपर लिप्स के बाल को भी इंस्टेंट एक सेकेंड में साफ़ कर सकती हैं, फेस पे भी लगा सकती हैं, कहीं भी आप इस रेमेडी को यूज कर सकती हैं। अब इसे किस तरीके से लगाना है, काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा ये बन के तैयार हुआ है, बहुत अच्छा ये बना है फ्रेंड। इसी तरीके से आप भी बनाइएगा। अब इसे हमें बालों के सीधे डायरेक्शन में लगाना है और उल्टे डायरेक्शन में क्लीन करना है। इस बात का ध्यान दीजिएगा, जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ सेम इसी तरीके से लगाइएगा। इसे बनाकर लगाना शुरू करती हैं तो फेशियल हेयर का ग्रोथ इतना ज़्यादा कम हो जाएगा कि कुछ ही महीना के बाद आपके फेस के जो बाल है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा, आपका स्किन पूरी तरह से क्लीन हो जाएगा। तो इसे हमें किस तरीके से लगाना है वीडियो में आप लोग को दिखा दे रही हूँ। सेम इसी तरीके से लगाइएगा, थोड़ा सा मोटा लेयर करके लगाइएगा। इसका कलर भी पूरी तरह से चेंज हो गया है क्योंकि इसमें हम फिटकरी भी ऐड किए थे, प्लस चीनी था, तो ये दोनों मिलता है तो कलर थोड़ा चेंज हो जाता है। तो परेशान मत होइए कि कलर डाउन हो गया है, जी नहीं, इसी तरीके से आपको भी बनाना है। और इसे बनाते समय थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि इसे गैस पे रखने के बाद छोड़िएगा मत, स्पून से चलाते रहिएगा, नहीं तो ये फिर जल जाएगा तो उतना अच्छा ये काम नहीं करेगा। ये छोटी-छोटी टिप्स है, इसे अगर आप फॉलो करेंगी तो बहुत अच्छा है बन के तैयार होगा और एक बार में इंस्टेंट आपको रिजल्ट भी मिलेगा। हर बार आप लोग के लिए कुछ ना कुछ यूनिक रेमेडी ज़रूर शेयर करती हूँ, तो प्लीज़ मेरा सपोर्ट करिए, मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली में शेयर करिए। तो अभी हम इसे लगा लिए हैं, लगाकर मुश्किल से पाँच मिनट के लिए छोड़ेंगे ताकि थोड़ा सा स्किन पे सूख जाएगा और जो इसमें हम फिटकरी डाले हैं वो बालों के जड़ों में जाए। बालों के जड़ों में जाएगा तो वो कमज़ोर होगा, बाल वहाँ से सॉफ्ट होगा, कमज़ोर होगा, तो इंस्टेंट वो निकल जाएगा। तो इसे लगाए हुए पाँच मिनट हो गया था। उल्टे डायरेक्शन में क्लीन करिएगा ताकि जितना भी बाल होगा वो आराम से निकल जाएगा और स्किन बिल्कुल भी रेड नहीं होगा। थोड़ा बहुत पेन हो सकता है, अगर आपके फेशियल हेयर बहुत ज़्यादा है, हाथ पैर पे बहुत ज़्यादा बालों की ग्रोथ है तो थोड़ा बहुत दर्द होगा, पर आपको परेशान नहीं होना है, वो बाद में ठीक हो जाएगा। मतलब वैक्स कराने से तो कम ही दर्द होगा, वैक्स में तो बहुत ज़्यादा पेन होता है। तो इस तरीके से हम क्लीन कर ले रहे हैं, जहाँ जहाँ इस रेमेडी को आप लगाई हैं अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा। इसे लगाने के बाद जस्ट आप यही बोलेंगी वाओ, रिजल्ट आप लोग के सामने है, मैं क्या ही बोलूँ। आप खुद लगाएंगी तो इसका फ़र्क आपको दिखेगा, एक बार में काफ़ी सारा बालें हटा देगा और पार्लर जाने की आपको ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। जहाँ से मैं क्लीन की हूँ आप लोग देख सकते हैं बाल निकल के आ गया है कपड़े में।
तो हाईली रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि मेरे बताए हुए तरीके से इसे आप बना करके ज़रूर लगाइए। तो अभी हम क्लीन करके आप लोग को दिखा रहे हैं स्किन कितना साफ दिख रहा है। जहाँ पर इस रेमेडी को मैं लगाई थी, इस बैग्स को, वहाँ का बाल पूरी तरह से क्लीन कर लिया है। आप लोग देख सकते हैं खुद, जहाँ जहाँ तक मैं इसे लगाई थी बाल अच्छे से साफ हो गया है। तो क्लीन कर लीजिएगा स्किन को और थोड़ा सा एलोवेरा जेल लेकर लगा लीजिएगा ताकि जो पोर्स है वो टाइट हो जाए। बाल जहाँ से निकलता है तो पोर्स ओपन हो जाता है। हर बार की तरह वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए।